नमस्कार दोस्तों, हम फिर हाजिर हुए हैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों, आज से हमने Indian freedom struggle सब्जेक्ट के वीडियोस बनाना स्टार्ट कर दिया है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है UPSC EPFO enforcement officer के एग्जाम के लिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो।
चलिए दोस्तों देखते हैं Indian freedom struggle. तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक चीज़ बता देना चाहती हूँ, जो लेक्चर्स होंगे वो कौन सी भाषा में होंगे, हिंदी भाषा में होंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। जी हाँ दोस्तों, अट्ठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है वो भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है। तो अगर मैं अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात करूं तो अट्ठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसका जो सबसे महत्वपूर्ण कारण था वो यह था कि अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय जनता का आर्थिक शोषण। जो महत्वपूर्ण कारण था वो था भारतीय जनता का आर्थिक शोषण। उसके साथ साथ जो तत्कालिक कारण था वो था चर्बी लगे कारतूस वाली घटना, जिसने भारतीय सैनिकों की धार्मिक आस्था को चोट पहुंचाई थी। चलिए दोस्तों अब एक एक करके देखते हैं विद्रोह का कारण। पहला है आपका आर्थिक। तो अगर मैं आर्थिक कारण की बात करूं तो जो अंग्रेज़ों की आर्थिक शोषण की नीति थी, कौन सी आर्थिक शोषण की नीति थी, जैसे कि नई भू राजस्व व्यवस्था, ठीक है, करों में वृद्धि, जो हस्तशिल्प उद्योग था, ठीक है, हस्तशिल्प जो उद्योग था या जो कुटीर उद्योग थे, ठीक है, उनका क्या हो गया था, पूरी तरीके से पतन होना प्रारंभ हो गया था। और जो बागान और नील मजदूर से, उनसे भी क्या जबरन क्या कराया जाता था, श्रम करवाया जाता था। जो कृष कृषक थे, कौन, जो कृषक थे उनके भी जो इच्छा के विरुद्ध क्या उत्पादन करवाया जाता था। और अकाल की स्थिति में भी क्या होता था, किसानों से लगान वसूला जाता था, ठीक है, लगान वसूला जाता था। और जो किसानों को महाजनों के जो चुंगल में, जो महाजन थे उनके चुंगल में क्या, वो जो किसान थे वो फंस गए थे, ठीक है। तो ये जो कुछ कारण थे आर्थिक कारण, जिसके कारण क्या हुआ, लोगों में एक भड़काव की भावना, एक लोग जो थे वो क्या भड़क गए, ठीक है, लोग भड़क गए इसके कारण। तो चलिए इसको देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है यहाँ पे कि ब्रिटिश राज की आर्थिक नीति ने भारतीय अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया था। किसानों का उच्च ऋण दर, भारत में ज़मीनी हकीकत को समझे बिना ही नई भूमि कर व्यवस्था लागू कर देना, बलपूर्वक निष्कासन, कर वसूलने के जो क्रूर तरीके अंग्रेज अपनाते थे, उसने कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था को क्या कर दिया था, पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका है राजनीतिक कारण, ठीक है, राजनीतिक कारण। तो अगर मैं राजनीतिक कारण की बात करूं तो क्या क्या राजनीतिक कारण थे वो मैं आपको बताती हूँ एक एक करके। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ एमहर्स्ट की, किसकी, एमहर्स्ट की। इसका जो काल था वो कब तक था, 1822 से अट्ठाईस तक। 1822 से 1828 तक का इसका जो काल था एमहर्स्ट का। तो इसने क्या किया था? मुगल बादशाह, ठीक है, मुगल बादशाह से बादशाहत मानने से इनकार कर दिया था। जो मुगल बादशाह थे उनकी जो बादशाहत थी उसको मानने से क्या कर दिया था इसने? बादशाहत मानने से क्या कर दिया था इसने? इनकार कर दिया था। तो अब दूसरे उसकी बात करते हैं, दूसरे व्यक्ति की, जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था डलहौजी। क्या नाम था? डलहौजी। ठीक है, तो डलहौजी का जो काल था वो क्या था? 1848 से 1856 तक का काल था। अब जो डलहौजी था उसने क्या किया था? बादशाह को लाल किला खाली करने को कहा था। उसने क्या कहा किया था? बादशाह को लाल किला खाली करने को कहा था। ठीक है, तो ऐसे जो राजनीतिक कारण थे वो थे। ठीक है, मतलब हर एक व्यक्ति ने क्या अलग-अलग चीजें की थी। ठीक है, जैसे कि लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था? लॉर्ड डलहौजी ने जो गोद लेने की प्रथा थी, ठीक है, उसको क्या मानने से इनकार कर दिया था। मतलब और महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो लॉर्ड डलहौजी था उसके काल में क्या ये समस्या उत्पन्न हुई थी। उसने क्या किया, अनेक राज्यों को हड़प लिया था और भारतीय राज्यों को हड़पने में व्यपगत का सिद्धांत अपनाया था। अब व्यपगत का सिद्धांत क्या होता है? तो व्यपगत का जो सिद्धांत होता है उसके अनुसार यदि किसी राज्य के शासक के पास उसका उत्तराधिकारी नहीं है तो वे राज्य ब्रिटिश राज्य में मिला लिया जाएगा। क्या कर लिया जाएगा? ब्रिटिश राज्य में मिला लिया जाएगा। और इससे क्या हुआ था, जो विद्रोही थे, ठीक है, इससे क्या जो लोग थे वो, जो राजा लोग थे वो क्या और भड़क गए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं सामाजिक और धार्मिक कारण। अंग्रेजों द्वारा भारतीयों से नस्लीय भेदभाव। ठीक है, आपको समझ ही आ रहा होगा कि सामाजिक और धार्मिक कारण यही था कि जो अंग्रेज थे उनका भारतीयों से क्या नस्लीय भेदभाव रखते थे, बलपूर्वक ईसाई बनाने की वो कोशिश करते थे। उन्होंने बलपूर्वक कई लोगों को ईसाई भी बनाया। और सामाजिक सुधार जैसे 1829 में सती प्रथा की समाप्ति, 1856 में विधवा विवाह को कानूनी मान्यता देना, ऐसे जो उन्होंने नीतियां चालू की थी उससे क्या हुआ था, जो भारतीय समाज के रूढ़िवादी तत्व थे उन्होंने क्या महसूस किया, उन्होंने अपमानित महसूस किया। अगर मैं बात करूं 1813 की, तो 1813 में क्या हुआ था, जो ईसाई मिशनरियां थी, ठीक है, जो ईसाई मिशनरियां थी वो भारत में आने की उन्हें क्या मिल गई थी, अनुमति मिल गई थी पहली बात तो। अब उसके बाद क्या हुआ, जो ये मिशनरियां थी या जो शिक्षण संस्थान थे उन्होंने उन्होंने क्या किया, बाजारों और जेलों में खुले आम ईसाई धर्म का क्या किया था, प्रसार किया था।
ठीक है, और उन्होंने कई अंग्रेजों, जो भारतीय थे उनको बलपूर्वक भी क्या ईसाई बनाना, अंग्रेजों ने क्या किया था, बलपूर्वक भी जो भारतीय थे उसे उन्होंने उनको ईसाई बनाने की कोशिश की थी। तो उससे भी क्या हुआ था, जो भारतीय थे उनकी भावना को ठेस पहुंची थी। तो ये भी एक कारण है किसका, इस विद्रोह का। एक चीज़ मैं और आपको बता देती हूँ लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में कि जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे उन्होंने और जो डलहौजी थे, कौन कौन, लॉर्ड विलियम बेंटिक और डलहौजी, उन्होंने क्या जो हिंदी समाज में व्याप्त कुरीतियाँ थी, जो मैंने अभी बताई ना आपको, अट्ठाईस अठारह सौ उन्नीस में सती प्रथा की समाप्ति और अठारह सौ छप्पन में विधवा विवाह की को कानूनी मान्यता देना जैसी जो रूढ़िवादी तत्व थे या फिर जो कह सकते हैं कुरीतियाँ थी, उसमें क्या था, उनको दूर करने का प्रयास किया था। किसने, लॉर्ड विलियम बेंटिक और डलहौजी ने। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं सैन्य या सैनिक कारण। ठीक है, सैन्य या सैनिक कारण। अब जो पहला, ऐसा नहीं था कि अठारह सौ सत्तावन में ही पहला विद्रोह हुआ था, इसके पहले भी क्या हुए थे, कई विद्रोह हुए थे। जैसे ही अगर मैं बात करूं तो जो पहला सैनिक विद्रोह हुआ था, ठीक है, जो पहला सैनिक विद्रोह हुआ था वो कब हुआ था, सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। ठीक है, और सेना में जो प्रथम धार्मिक विद्रोह हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा, सेना का जो प्रथम धार्मिक विद्रोह था, धार्मिक विद्रोह वो कब हुआ था, वो आपका हुआ था 1806 में। कब हुआ था, 1806 में। अगर आपसे पूछा जाए पहला सैनिक विद्रोह कब हुआ था, तो कब हुआ था, तो सत्रह में हुआ था। और सेना में प्रथम धार्मिक विद्रोह कब हुआ था, 1806 में हुआ था। और कहाँ पर हुआ था ये भी मैं आपको बता देती हूँ, वो हुआ था वेल्लोर में। कहाँ पर हुआ था, वो हुआ था वेल्लोर में। ठीक है, तो अब मैं बात करती हूँ दूसरे विद्रोह की। कौन से विद्रोह की, दूसरे विद्रोह की। सेना में जो दूसरा धार्मिक विद्रोह हुआ था, जो दूसरा धार्मिक विद्रोह हुआ था, ध्यान दीजिएगा, वो कब हुआ था, 1824 में हुआ था। और क्या हुआ था, बर्मा जाने के मुद्दे पर हुआ था। ठीक है, और किसके द्वारा हुआ था, जो फोर्टी सेवनवीं सैतालीसवीं जो रेजिमेंट थी उसके द्वारा ये विद्रोह किया गया था। ठीक है, तो ऐसा नहीं था कि जो अठारह सौ सत्तावन था उसमें ही पहला विद्रोह हुआ था। तो अगर मैं बात करूं अठारह सौ छप्पन की, ठीक है, तो अठारह सौ छप्पन में क्या हुआ था, लॉर्ड कैनिंग द्वारा। किसके द्वारा, लॉर्ड कैनिंग द्वारा लॉर्ड कैनिंग की जो सरकार थी उसके द्वारा क्या सेना भर्ती अधिनियम पारित हुआ था। अब उसमें क्या था, जो सैनिक थे उनको क्या दिया जाता था, कम वेतन दिया जाता था, ठीक है। जो गोरे अधिकारी थे उनके द्वारा उनको अपमानित किया जाता था भारतीयों को, ठीक है। और इसके साथ साथ हर भारतीय जो सैनिक था वो वास्तव में क्या था, वर्दीधारी किसान ही था। क्या था, वर्दीधारी किसान ही था, ठीक है। तो जो ब्रिटिश सेना थी उसमें क्या बंगाल की जो कमान थी, वो जो बंगाल का जो क्षेत्र था वो क्या था, वो सबसे बड़ा था। और जो बंगाल कमान के अधिकतर सैनिक थे वो कौन, अवध, वो कौन, अवध यानी उत्तर प्रदेश से आते थे, ठीक है। अब जो ये सैनिक थे उन्होंने अवध के विलय का भी उन पर क्या पड़ा, बुरा प्रभाव पड़ा। अवध का जो विलय हुआ था ना, उसका भी इन सैनिकों पर क्या पड़ा, बुरा प्रभाव पड़ा। और साथ ही साथ जो बंगाल कमान के जो अधिकारी थे या फिर जो ऊंची जाति के थे, ठीक है, जो सैनिक ऊंची जाति के थे, अधिकतर जो सैनिक ऊंची जाति के थे वो प्राय अंग्रेजी अनुशासन को स्वीकार नहीं कर पाते थे, ठीक है। जो अंग्रेजी अनुशासन था उसको क्या वो स्वीकार नहीं कर पाते थे। ऐसे ही क्या हुआ, एक व्यक्ति आया मंगल पांडे। कौन, मंगल पांडे, जिसने क्या किया, चर्बी लगी कारतूस के मुद्दे पर क्या की, बगावत कर दी और क्या की, बगावत की शुरुआत की। और बंगाल जो कमान थी बैरकपुर छावनी से ही संबंधित थी, ठीक है। कहाँ से संबंध थी, संबंधित थी, जो बंगाल कमान थी बैरकपुर से ही संबंधित थी, ठीक है। चलिए और डिटेल में देख लेते हैं इसको कि जो सैन्य विद्रोह था, अंग्रेज भारतीय सैनिकों से भेदभाव करते थे और सेवा शर्तों एवं पदोन्नति में इनके बहिष्कार की नीति इन्होंने अपनाई थी, जिससे उच्च और प्रमुख पद यूरोपियों के लिए ही क्या आरक्षित हो गए थे। अब तत्कालिक कारण तो वैसे मैं आपको बता चुकी हूँ, तो जो यहाँ पे लिखा हुआ है वो भी मैं आपको बता देती हूँ थोड़ा सा और डिटेल में कि एनफील्ड राइफल का प्रयोग जिसके कारतूस के खोल में, क्या जो एनफील्ड राइफल थी उसके प्रयोग में जिसके कारतूस के खोल में क्या गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग हुआ था, विद्रोह को भड़काने वाला कारण बना। इसने हिंदू और मुसलमान सिपाहियों दोनों को नाराज कर दिया, जिससे तुरंत विद्रोह का क्या हुआ, जन्म हुआ। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को चौंतीस इन्फेंट्री के भारतीय सिपाही मंगल पांडे ने, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मंगल पांडे कौन सी इन्फेंट्री के थे, तो चौंतीसवीं इन्फेंट्री के थे, ठीक है। तो सिपाही मंगल पांडे ने क्या किया, दो ब्रिटिश अधिकारियों वाघ और मेजर सार्जेंट ह्यूक्सन, ठीक है, कौन कौन, वाघ और मेजर सार्जेंट ह्यूक्सन को परेड के दौरान बैरकपुर में, कहाँ पर, परेड के दौरान बैरकपुर में, जो कि कहाँ पर है, कलकत्ता में है, वहाँ पर क्या कर दी थी, गोली मार दी थी, ठीक है। तो तत्कालिक कारण क्या था आपका, ये था।
अब चलिए, जो विद्रोह की वास्तविक शुरुआत हुई थी, ध्यान दीजिएगा, जो विद्रोह की वास्तविक शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को। कब हुई थी? 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को। कहाँ से शुरू हुई थी? मेरठ से शुरू हुई थी। ठीक है, कहाँ से शुरू हुई थी? मेरठ से शुरू हुई थी। जब मेरठ के सैनिकों ने, कहाँ के सैनिकों ने? जब मेरठ के सैनिकों ने सैनिकों ने अंग्रेज जो अधिकारी थे उन पर क्या गोली चलाई थी और कहाँ पर? दिल्ली की ओर वे लोग आगे बढ़े थे। चलिए देखते हैं कैसे मेरठ से ही शुरू हुआ था। चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग से मना करने पर कुछ सिपाहियों को सजा सुनाई गई, जिससे नाराज इन सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया। सिपाही नागरिकों के अन्य समूह के साथ मारो फिरंगियों को कहते हुए आगे बढ़े। उन्होंने जेलों को तोड़ दिया, यूरोपियों की हत्या कर दी, उनके घरों में आग लगा दी और सूर्योदय के बाद दिल्ली की ओर कूच किया। ठीक है, अगली सुबह, कब? अगली सुबह 11 मई को। 11 मई को वो लोग कहाँ पहुंचे? दिल्ली पहुंचे। और 12 मई को, कब? 12 मई को, 12 मई को दिल्ली पर अधिकार करके, ठीक है, 12 मई को उन्होंने क्या किया? दिल्ली पर अधिकार कर लिया। और बहादुर शाह द्वितीय, कौन? ध्यान दीजिएगा, बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय जो था उसको भारत का सम्राट घोषित कर दिया था। ठीक है, किसको सम्राट घोषित कर दिया था? जो बहादुर शाह द्वितीय था उसको सम्राट घोषित कर दिया था, शहंशाह हिंदुस्तान घोषित कर दिया था, जो कि कितने वर्ष के थे? 82 वर्ष के एक वृद्ध थे। ठीक है, चलिए, और हाँ, इसी प्रकार क्या हुआ था, जो हिंदू मुस्लिम सैनिक थे उन्होंने बहादुर शाह को विद्रोह का नेता स्वीकार कर लिया। इससे अंग्रेजों से घृणा करने वाले सभी लोगों को एकजुट होने का केंद्र बिंदु मिल गया था। चलिए अब भारत में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख नेता देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ पहले विद्रोह का प्रसार। ठीक है, क्या बता देती हूँ? विद्रोह का प्रसार। अब जो विद्रोह का प्रसार था उसमें क्या, दस मई, कब? दस मई अठारह सौ अट्ठावन। कब? दस मई अठारह सौ अट्ठावन में मेरठ के जो सैनिक थे उनके द्वारा जो प्रारंभ विद्रोह था वो तेजी से क्या हुआ, जो देश था अपना उसके अन्य भागों में क्या फैल गया या फैलने लगा। लेकिन वह मुख्य रूप से कहाँ कहाँ पर फैला? वो मुख्य रूप से फैला फैला उत्तर पश्चिमी प्रांत। कहाँ पर? उत्तर पश्चिमी प्रांत में, यानी कि उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश, ठीक है, आप बिहार, ठीक है, उत्तर प्रदेश, बिहार और जो मध्य प्रांत था, कौन सा? जो मध्य प्रांत था वहाँ पर ये जो क्षेत्र थे वो वहाँ तक ही क्या था, सीमित था। अगर मैं बात करूँ किन किन राज्यों की, अगर मैं बात करूँ बंगाल, ठीक है, पंजाब, बंगाल, पंजाब, उड़ीसा, ये जो राज्य थे भारत के, वो क्या विद्रोह से अछूते रहे थे। चलिए अब हम नेताओं के बारे में देख लेते हैं कि प्रमुख नेता कौन-कौन से थे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो थे मंगल पांडे। मंगल पांडे 1849 में 22 वर्ष की आयु में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में क्या हुए थे, भर्ती हुए थे। वे 34वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री में थे और मुख्य रूप से 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अपने ब्रिटिश अधिकारियों पर आक्रमण करने के लिए उन्हें जाना जाता है। इस घटना को अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह या प्रथम स्वतंत्रता युद्ध की शुरुआत भी कहा जाता है। तो मंगल पांडे के बारे में मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए अब देखते हैं कानपुर से कौन थे मुख्य नेता। तो कानपुर की अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे बता देती हूँ। यहाँ पर क्या था, जो अंतिम पेशवा थे, कौन? अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय। कौन? अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय के जो दत्तक पुत्र थे वो कौन थे? नाना साहिब थे। तो जो कानपुर से जो विद्रोह का नेतृत्व किया था वो किन्होंने किया था? नाना साहिब ने किया था। ठीक है, तो अब क्या हुआ था 5 जून को, कब? 5 जून को कानपुर में, कहाँ पर? 5 जून को कानपुर ने इन, इन्होंने अंग्रेज़ों को क्या, अंग्रेज़ों से इन्होंने लड़ाई की और उन्हें क्या निकाल दिया। कानपुर में बड़ी ही संख्या में क्या हुआ, कानपुर में बड़ी संख्या में जो अंग्रेज स्त्रियां थी और बच्चे थे, ठीक है, अंग्रेज स्त्रियां और बच्चे थे, उनकी क्या हत्या कर दी गई। कैंपबेल, कहाँ पर? कैंपबेल, जो कैंपबेल था, कैंपबेल ने कानपुर पर पुनः अधिकार कर लिया। ठीक है, कैंपबेल ने क्या किया, पुनः अधिकार कर लिया कहाँ पर? कानपुर में। और जो नाना साहेब थे, जो नाना साहेब थे वो क्या हो गए, पराजित हो गए और कहाँ चले गए, नेपाल चले गए। कहाँ चले गए? वो नेपाल चले गए। और कानपुर में नाना साहेब की ओर से लड़ने की मुख्य जिम्मेदारी किसे मिल गई? तात्या टोपे को मिल गई। किसे मिल गई? तात्या टोपे को मिल गई, जिनका जो नाम था वो क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। ये आता भी है कई एग्जाम्स में, क्या था? पांडुरंग नाम था तात्या टोपे का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब आते हैं हम कहाँ पर? अब आते हैं हम झांसी पर। ठीक है, अब आते हैं हम झांसी पर। तो गंगाधर राव की विधवा, विधवा कौन? गंगाधर राव की विधवा, कौन? गंगाधर राव की जो विधवा थी रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, उन्होंने अपने दत्तक पुत्र दामोदर रॉय, कौन? दत्तक पुत्र दामोदर रॉय, जो उनका दत्तक पुत्र था दामोदर रॉय, को झांसी की गद्दी ना जी, ना दिए जाने से वो क्या थी? अंग्रेज़ों से नाराज़ थी। अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था ना, जो लॉर्ड डलहौजी ने शुरू की थी व्यवस्था की दत्तक पुत्र उत्तर, उत्तराधिकारी नहीं बन सकता, तो जो रानी लक्ष्मीबाई थी तो उनका जो दत्तक पुत्र था कौन? दामोदर राव, तो उसको झांसी के गद्दी ना दिए जाने से वो क्या थी? अंग्रेज़ों से नाराज़ थी। इसी वजह से उन्होंने भी क्या किया था? विद्रोह कर दिया था। कहाँ से? झांसी से। उनका नाम मणिकर्णिका भी उनको कहा जाता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ सर ह्यूरोस की, किसकी? सर ह्यूरोस की, तो उन्होंने जो ह्यूरोस था उसने क्या किया? झांसी को घेर लिया और जो रानी थी, जो रानी झांसी लक्ष्मीबाई थी, झांसी की रानी या लक्ष्मीबाई थी, वो क्या ग्वालियर चली गई, ठीक है। अंततः क्या हुआ? ग्वालियर में हीरोज से लड़ते हुए, किससे लड़ते हुए? हीरोज से लड़ते हुए वो क्या मारी गई और ग्वालियर में तात्या टोपे लक्ष्मीबाई के साथ लड़े थे। ये ध्यान रखिएगा, जो तात्या टोपे थे वो क्या रानी लक्ष्मीबाई के साथ लड़े थे। कहाँ पर? ग्वालियर में, जब वो ग्वालियर चली गई थी तब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तात्या टोपे के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता चुकी हूँ, तो तात्या टोपे के बारे में देख लेते हैं कि तात्या टोपे नाना साहेब के करीबी सहायक और सेनापति थे। अठारह सौ सत्तावन में कानपुर को घेराबंदी के दौरान नाना साहेब की सेनाओं ने ब्रिटिश मोर्चे पर जून अठारह सौ सत्तावन में आक्रमण कर दिया था, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं दिल्ली, ठीक है। दिल्ली की अगर मैं बात करूँ तो 12 मई को क्या, 12 मई को बहादुर शाह जफर, किसको? बहादुर शाह जफर। 12 मई को क्या बहादुर शाह जफर को क्या कर दिया गया था? सम्राट घोषित कर दिया गया था। उसके बाद बख्त खां, कौन? बख्त खां। उसके बाद बख्त खां क्या दिल्ली विद्रोह के मुख्य नेता बनाए गए थे। क्या बनाए गए थे? दिल्ली विद्रोह के मुख्य नेता बनाए गए थे। दिल्ली विद्रोह को दबाने के क्रम में, ठीक है, जो अंग्रेज अधिकारी थे कौन? जॉन निकलसन। कौन? जॉन निकलसन। वो क्या मारा गया? जो हडसन था, ठीक है, हडसन ने क्या किया? दिल्ली पर अधिकार कर लिया। और जो बहादुर शाह जफर थे, जो हुमायूं के मकबरे में छुपे हुए थे, उनको क्या कर लिया था? गिरफ्तार कर लिया था। और इन्हें क्या रंगून निर्वासित कर दिया। कहाँ पर निर्वासित कर दिया था इन्हें? रंगून निर्वासित कर दिया। और 1862 में क्या हुआ? इनकी मृत्यु हो गई। ओके, अब मैं बात करूं अगर वीर कुंवर सिंह की, किसकी बात करते हैं? वीर कुंवर सिंह की अगर मैं बात करूं तो ये जगदीशपुर, ठीक है, जगदीशपुर के कुंवर सिंह विद्रोह के क्या थे? मुख्य नेता थे। जगदीशपुर वर्तमान में भोजपुर जिला, बिहार का एक हिस्सा, ठीक है। तो कहाँ के नेता थे? जगदीशपुर के जो कुंवर सिंह थे वो विद्रोह के मुख्य नेता थे। अठारह सौ सत्तावन में, कब? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में यही एक ऐसे वीर थे जिन्होंने अंग्रेजों को कई बार क्या किया था? पराजित किया था। क्या किया था? पराजित किया था। और बाहा में गोली लग जाने के कारण एक हाथ काट कर गंगा नदी में फेंक दिया था। आप खुद सोचिए, उनकी बाह में गोली लग गई थी तो उन्होंने क्या किया था कि अपना एक हाथ काट कर गंगा नदी में फेंक दिया था। अब बात करें श्यामल की, तो श्यामल उत्तर प्रदेश के बड़ौत परागना में एक बड़े गांव में रहते थे। इन्होंने 84 देशों के प्रधानों और किसानों को इकट्ठा कर रात में ही गांव से गांव तक जाकर अंग्रेजों के खिलाफ क्या कर दिया, विद्रोह करने के लिए लोगों को क्या किया था, समझाया था। इसलिए ये भी क्या एक मुख्य नेता थे। चलिए नेक्स्ट नेता देखते हैं। नेक्स्ट नेता है मौलवी अहमदुल्ला शाह। तो जो ये मौलवी अहमदुल्ला शाह थे वो उन मौलवियों में से थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में क्या निभाई थी, प्रमुख भूमिका निभाई थी। हैदराबाद में शिक्षित व युवावस्था में ही ये क्या मुस्लिम धर्म में धर्म उपे जो उपदेशक थे वो क्या बन गए थे। इन्होंने भी क्या किया था, गांव-गांव घूमकर अंग्रेजों के खिलाफ जो जिहाद धार्मिक युद्ध का क्या दिया था, इन्होंने उपदेश दिया था और विद्रोह करने को कहा था। ठीक है, अठारह सौ छप्पन में ये लखनऊ पहुंचे और इन्होंने पुलिस द्वारा शहर में उपदेश देने से रोक दिया गया। बाद में अठारह सौ सत्तावन में फैज़ाबाद में जेल में इन्हें डाल दिया गया था। तो ये कहाँ से थे? अगर इनका क्षेत्र पूछा जाए तो फैज़ाबाद से इन्होंने विद्रोह का क्या किया था, नेतृत्व किया था। अब बात करते हैं दिल्ली की, तो दिल्ली का मैं आपको बता ही चुकी हूँ कौन, मुगल बादशाह बहादुर शाह। लेकिन वास्तविक नेतृत्व मैं आपको बता चुकी हूँ किसने किया था, बख्त खां ने किया था, जो सेना की आ, आ, किसने किया था, जो नेतृत्व किसने किया था, जो बख्त खां थे उन्होंने किया था। ठीक है, अब कानपुर से मैं आपको बता चुकी हूँ नाना साहब तात्या टोपे और अजीमुल्ला खां के साथ किया था। अब बात करते हैं कहाँ की, अब बात करते हैं हम बरेली की। तो बरेली में, ठीक है, बरेली में खान बहादुर खान, किसने, खान बहादुर खान संपूर्ण रुहेलखंड की यही एकमात्र नेता थे। ठीक है, कौन, खान बहादुर खान, रुहेलखंड के एकमात्र यही नेता थे। ठीक है, अब मैं अगर बात करूं लखनऊ की, हमारे पास लास्ट बचा है लखनऊ। तो अगर मैं बात करूं लखनऊ की तो 4 जून को, कब, 4 जून को जो बेगम हजरत महल थी, कौन, जो बेगम हजरत महल थी, उन्होंने विद्रोह करते करते जो अल्पवयस्क उनका पुत्र था, ठीक है, जो कादिर उनका अल्पवयस्क पुत्र था, उसको अवध का क्या कर दिया था, नवाब घोषित कर दिया गया था, आ, कर दिया था। और अंग्रेज जो सेनापति, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, जो कैंपबेल था, ठीक है, उसने लखनऊ पे पुनः क्या कर लिया था, कब्जा कर लिया था। और जो बेगम हजरत महल थी वो भी कहाँ पे चली गई थी, नेपाल चली गई थी, ठीक है, कहाँ चली गई थी, नेपाल चली गई थी। ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि बरेली से खान बहादुर खान थे, इलाहाबाद से लियाकत अली थे और झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, बिहार आरा जगदीशपुर के कुंवर सिंह थे। ठीक, चलिए अब अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के प्रभाव देख लेते हैं। विद्रोह के प्रभाव बताने से पहले एक चीज़ और जान लीजिए कि जो विद्रोह के दौरान क्या था, जो अंग्रेजी सहायक थे उसमें कौन-कौन शामिल थे, सिंधिया शामिल थे, हैदराबाद का जो निज़ाम था वो शामिल थे और भोपाल की बेगम शामिल थी। चलिए अब बढ़ते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रभाव की ओर। तो मैं पहले आपको बता देना चाहती हूँ जो विद्रोह का क्षेत्रीय स्वरूप था, ठीक है, जो विद्रोह का क्षेत्रीय स्वरूप था वो किस तरीके का था वो देखिए। पंजाब, ठीक है, बंगाल, उड़ीसा, कश्मीर और दक्षिण भारत का जो क्षेत्र था, ठीक है, जो दक्षिण भारत का क्षेत्र था उसमें क्या बनी रही थी, शांति बनी रही थी, ठीक है। अभी मैंने कुछ देर पहले भी बताया था कि ये क्षेत्र क्या इस आंदोलन से अछूते रहे थे। और अगर मैं जन समर्थन की बात करूं, ठीक है, तो जन अगर समर्थन की मैं बात करूं तो पूरे देश से या पूरे भारत से इनको क्या समर्थन नहीं मिल पाया था, क्योंकि जो शिक्षित वर्ग के लोग थे, कौन, जो शिक्षित वर्ग के लोग थे या जो मध्यम वर्ग या जो शिक्षित उच्च वर्ग के लोग थे, ठीक है, उन्होंने क्या इस विद्रोह की क्या की थी, आलोचना की थी। जो व्यापारी वर्ग था उसने भी क्या इस विद्रोह की क्या की थी, आलोचना की थी। तो अगर मैं बात करूं किसकी, विद्रोह का जो परंपरागत जो स्वरूप था उसकी, परंपरागत जो स्वरूप था उसकी अगर मैं बात करूं तो वह किस तरीके का था, जो विद्रोही थे उनके पास क्या कोई ऐसा स्पष्ट कार्यक्रम नहीं था या फिर कोई ऐसी विचारधारा नहीं थी उनके पास, ठीक है, या फिर कोई ऐसी विचारधारा नहीं थी। उनने ये देख के समझ आता है कि उन्होंने क्या, जो बहादुर शाह थे, ठीक है, जो बहादुर शाह थे उनको क्या कर दिया था कि भारत का सम्राट घोषित कर दिया था। और इससे यह स्पष्ट हो जाता था या ये यह दर्शाता है कि जो विद्रोही थे वो भारत में पुनः क्या चाहते थे, मुगल शासन की स्थापना करना चाहते थे। क्या करना चाहते थे, मुगल शासन की स्थापना करना चाहते थे। और वो लोग क्या, ये जो विद्रोह था इसको समझ सकने में क्या रहे, असफल रहे कि जो देश की मुक्ति है, ठीक है, जो हमारे भारत की मुक्ति है वो मध्यकालीन सामंती व्यवस्थाओं को पुनर्स्थापित करने में नहीं है, ठीक है, जबकि या फिर कह सकते हैं बल्कि जो आधुनिक समाज है, ठीक है, आधुनिक समाज, आधुनिक शिक्षा, ठीक है, आधुनिक अर्थव्यवस्था, प्रगतिशाली जो राजनीतिक संस्थाएं हैं उनको क्या गले लगाने में है। ठीक है, तो ये जो कारण थे ये भी बने रहे इस विद्रोह के विफलता के कारण। चलिए अब देख लेते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रभाव। तो विद्रोह का जो सबसे बड़ा प्रभाव था वो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति थी और भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन द्वारा ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, भारत का शासन अपने हाथों में ले लिया और ब्रिटिश सरकार का एक मंत्री जिसे भारत का राज्य सचिव भी कहा जाता था, भारत में शासन के लिए क्या बना दिया गया, जिम्मेदार बना दिया गया। और क्या हुआ, जो भारत में ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे वो अब वायसराय कहा जाने लगा। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.